गोंदिया जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने जिले में मानसून के दौरान बाढ़ की स्थिति और विभिन्न घटनाओं पर तुरंत प्रक्रिया देकर जान माल के नुकसान के प्रभाव को कम करने का फैसला किया है। 8 दिसंबर 2021 को राज्य सरकार से प्राप्त पाँच रबर बोट का निरीक्षण किया गया। गोंदिया जिले को राज्य सरकार ने पाँच रबर बोट और अन्य महत्वपूर्ण खोज एवं बचाव सामग्री उपलब्ध कराई है। प्रत्येक मोटर बोट में एक motor engine, 12 life jacket, 12 life buoy, दो पैडल, पंचर किट प्रदान की जाती है। महाराष्ट्र सरकार से प्राप्त इन सभी खोज और बचाव सामग्री का परीक्षण 8 दिसंबर 2021 को गोरेगांव तालुका के कटंगी जलाशय में किया गया था। वर्तमान में गोंदिया जिले में बाढ़ की स्थिति से निपटने के लिए नौ रबर मोटर बोट और चार फाइबर बोट सहित कुल तेरह नावें उपलब्ध है। जिले में नदियों, जलाशयों, बांधों, झीलों आदि में कई घटनाएं होती है, इसलिए ऐसी घटनाओं पर अंकुश लगाने के लिए जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण नियमित अभ्यास के साथ साथ विभिन्न खोज एवं बचाव सामग्री का निरीक्षण भी करता है। खोज और बचाव दल ने यह भी पुष्टि की है कि अन्य खोज और बचाव सामग्री साइट पर ठीक से काम कर रही थी। जिले में विभिन्न बाढ़ की स्थिति में खोज और बचाव दल द्वारा खोज और बचाव अभियान चलाया जा रहा है। इस साल आमगांव तालुका के जवारी गोरथा गांव में चांदनी पुथाड़े नाम की एक लड़की नहर में डूब गई। जिला खोज एवं बचाव दल ने शवों को बाहर निकाला। जिले में इस तरह की अप्रिय घटनाओं को रोकने के लिए आपदा प्रबंधन विभाग की क्षमता निर्माण के लिए रबर बोट का निरीक्षण किया गया। जिला आपदा प्रबंधन अधिकारी राजन चौबे, दीपक सिंह परिहार, खोज एवं बचाव दल के सदस्य नरेश उइके, राजकुमार खुटेले, जसवंत रहांगडाले, दीनू दीप, चालक मंगेश डोये, होमगार्ड इंद्र कुमार बिसेन उपस्थित थे। BCN news के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।